दिरादे भक्तो कैसे हो काना जी की किरपा से अच्छे होगे तो अब हमारे काना जी का सोने का टाइम हो चुका है तो देखिए हम अपने काना जी को कैसे सिलाते हैं अब हम काना जी का सिंगार उतार देते हैं, क्योंकि काना जी को सोना है, इसलिए काना जी का सब सिंगार निकाल देना चाहिए, यह देखिए, हम काना जी का सिंगार भी निकाल रहे हैं, यह देखिए, हम तुलसी माला तो पहनाए रखते हैं काना जी को, और हम देखिए काना काना जी ने दूर का भूब तो लगा लिया है और अब हम इने जल का भूब सोने से पहले जरूर लगाना चाहिए काना जी को अब हम जल का भूब सोने से पहले जरूर लगाते हैं तो काना जी अब जल पी रहे हैं देखो काना जी जल पी रहे हैं ये काना जी ने जल पी लिया और अब हम काना जी को सुला देते हैं और काना जी को सुला के काना जी के पेर हाथ सब दबाने चाहिए क्योंकि काना जी बहुत ठक जाते हैं इसलिए काना जी को पेर हाथ सिर्की मालिस सब करना चाहिए और कमर पे भी हाथ फेरना चाहिए काना जी के देखो हम काना जी की कमर पे हाथ फेरते हैं और काना जी की हाथ पे सब दबा देते हैं काना जी बहुत आराम से पैर मया से दबवा रहे हैं यह देखिए अब काना जी को हम क्यों कानू कैसे है मेरा काना काना ये लेके और हम काना जी की पासुरी भी काना जी के साथ रखते हैं इसलिए काना जी को पासुरी भी काना जी के साथ रखनी चाहिए तो तुलसी मौला तो हम भी पहनते हैं तो काना जी भी पहने रखते हैं हमारे अब हम काना जी को विश्राम करा देते हैं आप कहने जी आराम करें वे, आप कहने जी आराम से सो जाएंगे मेरे कानू, रादे रादे कानू, रादे रादे, शुबरात रे, रादे, रादे